Hello students, welcome to my YouTube channel Geography Guru. आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 सामाजिक विज्ञान SST की वर्कशीट नंबर 27 को। आज की वर्कशीट बेहद आसान और बहुत इंटरेस्टिंग है। आज हम पढ़ेंगे, समझेंगे जलवायु और मौसम क्या होते हैं, इनमें क्या अंतर होते हैं और किसी भी स्थान की जलवायु, हमारी जलवायु दिल्ली की जलवायु है वो केरला से, दिल्ली की जलवायु है वो बंगाल से अलग कैसे है और क्यों है। चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, हमारा सब्जेक्ट है वो है सामाजिक विज्ञान SST, जिसमें हम भूगोल आज से पढ़ना शुरू करेंगे। ये फोर्थ चैप्टर है क्लाइमेट जलवायु और आज की दिनांक है 5 सितंबर 2020। आज की वर्कशीट है, इसमें मौसम और जलवायु की बात करने वाले हैं। आमतौर पे हम मौसम और जलवायु शब्द को एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग करते हैं। हम सोचते हैं कि मौसम और जलवायु एक ही चीज़ है, लेकिन वास्तव में अलग-अलग होते हैं। अलग-अलग होते हैं, सोच के देखिए। कई बार हम बोलते हैं कि मौसम सुबह तो ठंडा था, अब गर्म हो गया दोपहर को। स्कूल में बोलते हो ना, कभी ऐसे बोलते हो कि जलवायु सुबह तो ठंडी थी अब गर्म हो गई? नहीं बोलते ना। ये इसीलिए नहीं बोलते क्योंकि जलवायु और मौसम दोनों अलग-अलग होते हैं। अब अलग-अलग कैसे होते हैं, चलिए पता लगाते हैं कि मौसम और जलवायु। अब मौसम क्या है, सबसे पहले ये हमें समझना है। मौसम क्या है, वायुमंडल की किसी समय विशेष में एक क्षेत्र के वायुमंडल की अवस्था है। मान लीजिए दिल्ली आपका क्षेत्र हो गया, ठीक है, आपका रीजन हो गया दिल्ली, और दिल्ली में सुबह के 9 बजे समय हो गया और उस वक्त वायुमंडल कैसा, यानी हवा कैसी चल रही है, आसमान साफ है या कैसा, बारिश हो रही है कि नहीं हो रही है, तापमान कितना है, हवा में नमी कितनी है, ये वहाँ का मौसम हो गया। तो मौसम क्या है, किसी समय विशेष पर किसी स्थान विशेष की वायुमंडल की दशा को हम मौसम कहते हैं। यानी कि समय विशेष हमें लिखना पड़ेगा और स्थान की बताना पड़ेगा कौन से स्थान की है, और उस वक्त वायुमंडल की क्या दशा है उसे हम मौसम कहेंगे। अब मौसम वो दिन में कई बार बदल सकता है। ओके, सुबह ठंडा है, दोपहर को गर्म हो सकता है, शाम को झमाझम बारिश भी हो सकती है। अब जलवायु क्या है, वैसे तो ये दोनों साथ में मिलते जुलते टर्म है, लेकिन थोड़ा सा फर्क है। जलवायु मौसम का औसत होता है। क्या होता है? मौसम का औसत होता है जलवायु, लेकिन ये बड़े क्षेत्र का होता है और लंबी अवधि में होता है। अवधि कितनी? 30 वर्ष से अधिक। यानी कि किसी बड़े क्षेत्र का, दिल्ली की जलवायु नहीं हो सकती, उत्तरी भारत की जलवायु जरूर हो सकती है, बड़ा क्षेत्र होगा। तो बड़े क्षेत्र की, विशाल क्षेत्र की लंबे समय में जो मौसम की औसत रहेगी उसे हम जलवायु कह सकते हैं। ओके, तो मौसम और जलवायु वैसे तो एक ही है, लेकिन जलवायु क्या कहेंगे, ये एवरेज हो जाती है, औसत हो जाती है, लंबे समय में होती है और बड़े क्षेत्र की होती है। जैसे और आसान से आप अगर समझना चाहो तो आप देखिए कि आपका क्लास टेस्ट लिया टीचर ने, ठीक है, उसमें आपके कभी मार्क्स कम आएंगे, कभी ज़्यादा आएंगे, वो आपका मौसम की तरह है, हो सकता ना कम ज़्यादा। लेकिन आप कैसे बच्चे हो, एवरेज हो, अच्छे पढ़ने वाले हो, स्लो लर्नर हो, ये तो एनुअल एग्जाम पे पता चलेगा ना कि आपका एवरेज जो ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या होती है। जलवायु वैसी होती है, जलवायु देखी जाती है लंबे समय में वहाँ का मौसम कैसा है, उसे हम जलवायु कहेंगे। ओके, तो दोबारा से एक बार देखिए कि मौसम क्या है। एक समय विशेष में किसी विशेष स्थान की वायुमंडल की अवस्था को हम मौसम कहते हैं, और मौसम का लंबे समय में बड़े क्षेत्र का औसत जो है वो जलवायु कहलाता है। अब मौसम और दूसरा अंतर क्या है कि यह एक सीमित क्षेत्र के लिए आंकलित किया जाता है, जैसे एक शहर का मौसम हो सकता है, एक गांव का मौसम हो सकता है, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली का अलग हो सकता है, वेस्ट दिल्ली का अलग हो सकता है, अलग हो सकता है ना, क्योंकि छोटे इलाके के लिए मौसम है, वहाँ एक जगह बारिश हो सकती है, दूसरी जगह ना हो रही हो, ठीक है। लेकिन जो जलवायु होती है इसमें क्षेत्र का आकार बड़ा होता है, इसमें एक देश हो सकता है या फिर बहुत सारे देश भी हो सकते हैं अगर देश छोटे हैं तो। मौसम दिन में कई बार बदल सकता है, कभी बारिश, कभी धूप, कभी छांव, कभी गर्मी, ऐसा हो सकता है। जबकि जलवायु है वो लंबे समय तक एक जैसी बनी रहती है, लंबे समय में बदलती है, कई सैकड़ों हजारों वर्षों में बदलती है। उदाहरण के लिए हमारे एक ही दिन में हमारे पास कभी धूप, कभी आंधी, कभी बारिश का मौसम बन सकता है, लेकिन जलवायु एक जैसी रहेगी। जैसे भारत की जलवायु मानसूनी थी, मानसूनी है और मानसूनी रहेगी निकट भविष्य में। ओके, तो ये था मौसम और जलवायु में अंतर क्या है। अब मौसम और जलवायु को मापा कैसे जाता है कि मौसम ऐसा है, जलवायु कैसी है, तो इनके जो तत्व होते हैं वो एक ही होते हैं। जैसे अगर हम कहें कि मौसम कैसा है तो क्या क्या बताएंगे, हम बताएंगे वहाँ तापमान, दाब, वायु में भार होता है उसको दाब बोलते हैं, वायु दाब, पवन, आर्द्रता, वर्षण, ये सब कुछ वायु, मौसम और जलवायु के तत्व होते हैं। जैसे अगर मैं मौसम बताना चाहूँ, दिल्ली का अब कैसे मौसम है, मैं रोहिणी का अब मौसम बता रहा हूँ, तो यहाँ इस वक्त जब मैं ये आपके लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो इस वक्त तापमान है वो 35, 35 डिग्री सेल्सियस है, आसमान में बादल छाए हुए हैं, वायु दाब है वो कम है, आर्द्रता है वो अधिक नमी है, पवन 5 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है, बारिश नहीं हो रही है। तो ये वायु मौसम की दशा हो गई वहाँ की। और जब लंबे समय में ये दशा होती है तो वो जलवायु हो जाती है, यानी कि दोनों के तत्व क्या है, एक जैसे हैं। अब जलवायु है, पूरे विश्व की बात करें तो एक जैसी नहीं है, एक जैसा मौसम नहीं है ना, कहीं पे गर्मी कहीं पे सर्दी। अगर हम भारत की भी बात करें तो केरला या चेन्नई या बेंगलोर की जलवायु और हमारी जलवायु में थोड़ा फर्क है, अंतर है। अब किस कारण से हर स्थान की जलवायु अलग होती है, तो वो होते हैं जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक। तो कौन कौन से कारक है, चलिए देखते हैं। पहला है अक्षांश।
अक्षांश आपने देखा होगा ग्लोब के ऊपर टेढ़ी रेखाएं होती है, इंग्लिश में बोलते हैं लेटीट्यूड। लेटी हुई रेखाएं हैं वो लेटीट्यूड कहलाती है। तो पृथ्वी के बीच में से एक रेखा जाती है जीरो डिग्री की, जिसे बोलते हैं भूमध्य रेखा। सूर्य सीधा भूमध्य रेखा के ऊपर चमकता है, ओके, जिसे आप विषुवत रेखा भी कह सकते हो। अब विषुवत रेखा है, वहां पर तापमान अधिक रहता है पूरे वर्ष, क्योंकि सूर्य वहां चमकता है। जैसे जैसे हम ध्रुवों की तरफ जाएंगे, ग्लोब में ऊपर या नीचे की तरफ बढ़ेंगे, तापमान कम होता जाता है, क्योंकि सूर्य का ताप कम होता जाता है। यही कारण है कि ध्रुवों पर ठंड रहती है। तो पहला अक्षांश की कौन सा देश कहाँ पर है, जो जीरो डिग्री के जितना पास होगा उतनी वहाँ पर जलवायु गर्म होगी। जीरो से जितना ऊपर हम जाते जाएंगे वैसे उतनी जलवायु वहाँ की ठंडी होती जाएगी। जैसे रूस है, कनाडा है, वहाँ पर गर्मी होती नहीं, सर्दियाँ ही रहती है। कम सर्दी या ज़्यादा सर्दी यही होता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर तापमान कम रहता है, वो भूमध्य रेखा से बहुत दूर है। भारत में दोनों मौसम है, क्योंकि हम भूमध्य रेखा से ज़्यादा दूर नहीं है। वेस्ट इंडीज़, वहाँ पर हमेशा गर्मी रहती है, इसलिए उनके स्किन का कलर थोड़ा सा डार्क होता है, ओके। तो पहला अक्षांश ये जलवायु को प्रभावित करता है। दूसरा है समुद्र तल से ऊंचाई, यानी कोई स्थान समुद्र तल से कितना ऊंचा है। जितना अधिक ऊंचा होगा उतना ही वहां पर तापमान कम होगा। हम जैसे जैसे ऊंचाई की तरफ बढ़ते हैं तापमान है वो घटता जाता है। इसी कारण जो पर्वतीय इलाके होते हैं वहां पर तापमान कम होगा। जैसे राजस्थान में गर्मी पड़ती है, गर्मी होती है राजस्थान में, पूरे राजस्थान में, लेकिन माउंट आबू अगर गर्मियों में भी जाओगे तो वहाँ पर तापमान थोड़ा कम मिलेगा। क्यों कम मिलेगा? क्योंकि ऊंचाई पे है। तो दूसरा है कौन सा स्थान कितना ऊंचा है, ये भी वहाँ की जलवायु को प्रभावित करते हैं, ओके। तीसरा है समुद्र तट से दूरी। अब समुद्र जो है उसका पानी ना तो जल्दी गर्म होता ना ही जल्दी ठंडा होता, इसलिए समुद्र के आसपास जो तापमान है पूरे वर्ष भर एक जैसा रहता है, ना गर्मी ना सर्दी, लगभग 18 से 25 डिग्री के आसपास रहता है। और जबकि जो दूर समुद्र जो स्थान समुद्र से दूर होते हैं, जैसे दिल्ली है जो समुद्र तट से दूर है, यहाँ पे कड़ाके की गर्मी होती है, कड़ाके की सर्दी होती है। जबकि मुंबई की बात करें हम, चेन्नई की बात करें, केरल की बात करें, तो वहाँ पर सारा साल सम जलवायु होती है। सम मतलब एक समान जलवायु होती है। तो समुद्र से दूरी भी जलवायु को प्रभावित करती है। चौथा कारण है वायुदाब तथा पवन तंत्र। ये भी किसी स्थान की जलवायु को प्रभावित करते हैं। वायुदाब मतलब हमारी जो ये हवा चल रही है ना, इसमें दबाव होता है, भार होता है, इसमें भी कम होता है लेकिन भार होता है। और जितना तापमान अधिक होगा वायुदाब कम होगा, जितना तापमान कम होगा वायुदाब अधिक होगा, यानी कि ऑपोजिट है, उल्टे हैं। गर्मियों में तापमान अधिक होता है, वायुदाब कम होता है। अब हवाएं इसलिए समुद्र से स्थल की तरफ चलती है और बारिश करती है। सर्दियों में उल्टा हो जाता है, तापमान कम है, वायुदाब अधिक है, तो पवनें कहाँ चलेगी? अधिक से कम की तरफ, यानी कि जमीन से समुद्र की तरफ। अब जब समुद्र से स्थल की तरफ हवाएं आएगी तब वो बारिश करती है, गर्मियों में इसीलिए बारिश होती है। तो वायुदाब है, और पवनें हैं वो भी किसी स्थान की जलवायु को प्रभावित करते हैं। यानी बारिश है वो किस पर निर्भर है? वो वायुदाब में अंतर है उसके ऊपर निर्भर है। वायुदाब कम से ज़्यादा से कम की तरफ हमेशा हवा चलेगी, तो ये भी जलवायु को प्रभावित करते हैं। पांचवा है महासागरीय धाराएं। जैसे नदी बहती है ऐसी महासागरों में धाराएं बहती है। तापमान जो धाराएं होती है वो दो प्रकार की होती है तापमान के आधार पर, गर्म जल धारा और ठंडी जल धारा। जिस स्थान पे गर्म जल धारा बहती है नदी की तरह, नदी की तरह का मतलब नहीं कितनी चौड़ी, उसकी चौड़ाई ज़्यादा आती है, ज़्यादा होती है। गर्म जल धारा अगर बहेगी तो क्या होगा, तापमान को बढ़ाएगी, बढ़ाएगी ना, वहाँ की जलवायु गर्म हो जाएगी। और जहाँ पर ठंडी जलधारा बहेगी वहाँ का तापमान कम होगा। यानी कि जलधारा भी जहाँ पर भी बहती है वहाँ की जलवायु को प्रभावित करती है, तो ये भी एक कारण है। और छठा जो कारण है वो है ऊंचावच, यानी मैदानी भाग है, मरुस्थलीय भाग है, पर्वतीय भाग है, पेठा जो पठारीय भाग है, कैसा भाग है, कैसी ज़मीन है, वहाँ पर भी जलवायु का फर्क पड़ता है। जैसे कि पर्वतीय भाग है वो ऊंचे होते हैं, वहाँ जलवायु ठंडी रहेगी। मरुस्थलीय भाग है, मिट्टी जल्दी गर्म हो जाती है, जल्दी ठंडी हो जाती है, तो वहाँ पर गर्मी भी बड़ी ज़्यादा होगी और सर्दी भी अधिक होगी। तो ये छठा कारक है जो जलवायु को प्रभावित करता है। तो ये कुछ कारक थे, थोड़ी जल्दबाजी में हमने इनको डिस्कस किया। तो ये थी आज की हमारी वर्कशीट का कंटेंट। अब हम प्रश्नोत्तर की तरफ चलते हैं। हमारा जो पहला प्रश्न दिया गया वो दिया गया कि जलवायु से आप क्या समझते हैं, जलवायु के मुख्य तत्व कौन कौन से होते हैं। तो किसी विशाल क्षेत्र में लंबी अवधि में, यानी लंबी अवधि कितनी, तीस वर्ष से अधिक में मौसम की दशाओं के कुल औसत को हम उस स्थान की जलवायु कहते हैं। ओके, किसी विशाल क्षेत्र में लंबी अवधि में मौसम की औसत को हम जलवायु कहते हैं। जलवायु के मुख्य तत्व हैं तापमान, वायुमंडलीय दाब, पवन, आर्द्रता, वर्षण इत्यादि। दूसरा प्रश्न दिया गया, केरल की जलवायु और दिल्ली की जलवायु में इनका इतना अंतर क्यों है? इसका मुख्य कारण है समुद्र से दूरी। केरल समुद्र के पास स्थित है, इसलिए वहाँ एक समान यानी कि सम जलवायु यानी कि एक समान मौसम रहता है, जबकि दिल्ली समुद्र से दूर है, इसलिए यहाँ गर्मियों में अधिक गर्मी और सर्दियों में अधिक सर्दी रहती है। तीसरा जो क्वेश्चन दिया गया है वो है अक्षांश किस प्रकार जलवायु को प्रभावित करते हैं। विश्व मानचित्र पर भारत और कनाडा की अवस्थिति का उदाहरण देकर समझाइए। अक्षांश से वो जलवायु को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक हैं। सूर्य भूमध्य रेखा के ऊपर सीधे चमकता है, इसलिए वहां तापमान अधिक रहता है, जबकि हम जैसे जैसे भूमध्य रेखा से दूर आते हैं यानी ध्रुवों की तरफ आते हैं तो तापमान कम होता जाता है। भारत भूमध्य रेखा से मध्यम दूरी पर है, इसलिए यहाँ तापमान मध्यम रहता है, जबकि कनाडा भूमध्य रेखा से अधिक दूरी पर है, इसलिए वहाँ तापमान सदैव कम रहता है। यहाँ मैप भी मैं लेकर आया हूँ, इसमें आप देखिए कि भूमध्य रेखा मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि भूमध्य रेखा कहाँ पर है। तो यहाँ से भूमध्य रेखा लगभग गुजरती है, यहाँ से। ओके, तो यहाँ देखिए कि इंडिया है भूमध्य रेखा के लगभग पास है और कनाडा है वो दूर है। अब कनाडा में इसी कारण पूरे वर्ष है वो तापमान कम रहता है क्योंकि वहाँ सूर्यताप कम पहुँचता है। चौथा जो नेक्स्ट हमारा प्रश्न दिया गया है कि जुलाई और अगस्त के महीने में दिल्ली के तापमान, वर्षा के अधिकतम, न्यूनतम और औसत की गणना का एक चार्ट बनाइए। तो ये चार्ट ऐसे बनेगा। ओके, यहाँ पे दिया गया है ये चार्ट। यहाँ एक साइड में आप टेम्परेचर है वो शो करोगे, zero degree, five degree, ten degree, fifteen degree, twenty, twenty five, और यहाँ पर रेनफॉल है। तो ये देखिए जनवरी में रेनफॉल कितनी होगी, पाँच सेंटीमीटर से कम रहती है। मार्च में और भी कम होती है, अप्रैल में कम होती है, मई में कम होती है। बारिश हमें जुलाई अगस्त का देखना है। जुलाई में देखिए बीस सेंटीमीटर से अधिक बारिश होती है, यहाँ पे लगभग बीस सेंटीमीटर के आसपास अगस्त में बारिश होती है। और ये तापमान दिखा रखा है, तापमान जनवरी फरवरी में कम होता है, उसके बाद सीधा ऊपर जाता है, मई में बहुत ऊपर होता है, मई के बाद जून के मध्य से, जून के बाद थोड़ा थोड़ा नीचे आना शुरू होता है और दिसंबर तक बहुत नीचे आ जाता है। तो ऐसा आप एक डायग्राम है अपनी इसी वर्कशीट के बैक साइड बना करके दिखा सकते हो। तो इस वर्कशीट में बस इतना ही। आपको अगर हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इस चैनल को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you, bye bye, have a nice day.